दोस्तो अभी जो आवाज आप सुन रहे हो वो AI-generated आवाज है वो भी 100% free अगर आप भी अपनी वीडियो के लिए कुछ येसी ही AI-generated आवाज चाहते हैं तो इस वीडियो को देखते रहिए दोस्तों AI voice generate करने के साथ साथ हम इस वीडियो में unlimited fake Gmail ID create करना भी सीखेंगे जिनका use आप अपने हिसाफ से जहाँ चाहें वहाँ कर सकते हैं हेलो दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको एक ऐसे AI tool के बारे में बताने जा रहा हूँ तो इस AI tool के बारे में बताने से पहले मैं आपको बता दूँ कि आप AI voice से अपने YouTube चैनल को 100% monetize कर सकते हैं इसके लिए आप मेरे चैनल पर जाके ये दोनों वीडियो देख सकते हो इन वीडियो में मैंने AI generated voice का भी इस्तमाल किया है और YouTube ने इने monetize भी कर दिया है example के लिए दोस्तों आप ये चैनल भी देख सकते हैं ये चैनल पूरे के पूरे AI generated videos ही upload करते हैं और ये सारे चैनल भी monetize हैं तो चलिए winner time waste के वीडियो को सुरू करते हैं दोस्तों वीडियो सुरू करने से पहले एक basic tip दोस्तों जब भी आप किसी भी AI tool का use कर रहे हो तो सबसे पहले आपको अपने mobile में desktop mode on कर लेना है जिससे उस AI tool को use करते समय आपको कोई problem ना हो इसके लिए आपको Chrome browser में three dots पे क्लिक करना है और यहां से desktop mode on कर लेना है अब इस tool को use करने के लिए आपको Google में search करना है logo.ai इसका link में description में दे दूँगा इसके आपको इस website के इस link पे क्लिक करना है दोस्तों इसके बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का interface नजर आएगा इसके आपको यहां पे start now for free वाली बटन पे क्लिक कर देना है अब यह आपको sign up page पे ले जाएगा अब यहां आपको sign up के two options show हो रहे हैं आपको किसी एक से sign up कर लेना है अब यहां से आपको student को select करके next कर लेना है अब यहां से आप अपने इस हाफ से कुछ भी select कर सकते हो मैं यहां से education select कर लेता हूँ इसके आद आपको generate start वाली बटन पे click कर देना है sign up करने के बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरीके का interface नजर आएगा अब यहाँ पे आपको new project पे click करना है अब यहाँ आपको दो अफसल सो हो रहे हैं वीडियो और voiceover का क्योंकि आज की हमारी वीडियो voiceover पे है तो हम यहाँ से voiceover को select कर लेंगे इसके आद आपको यहाँ create वाली बटन पे click करना है अब आपके सामने कुछ इस तरीके का interface नजर आएगा दोस्तों अब यहाँ पे आप जिस भी language में voice generate करना चाहते हो उस language की script आपको यहाँ पे लिखनी है मैं आपको बता दू कि आप यहाँ पे हिंदी उर्दू कोई भी language लिख सकते हैं तो सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे हिंदी language लिखके दिखा देता हूँ तो मैंने यहाँ पे पहले से script लिखी हुई है तो मैं उसे यहां से copy करके यहां पे paste कर देता हूँ paste करने के बाद यहां आपको इस change speaker वाला icon पे click करना है अब आपके सामने काफी सारे option आ जाएंगे यहां free voice generate करने के लिए आपको global voice पे click करना है अब यहां आपको कुछ option नजर आएंगे जैसे यहां से आप gender select कर सकते हो अगर आपको male voice चाहिए तो आप यहां से male voice को select कर सकते हो और अगर आपको female voice चाहिए तो आप यहां से female voice को भी select कर सकते हो इसका आपको यहां पे language select करने का भी option मिल जाता है और यहां से आप age भी select कर सकते हो कि आपको यहां से किस age की voice generate करनी है तो मैं यहां से language में click करूँगा और यहां पर Hindi type करूँगा अब आपको यहां से Hindi India select कर लेना है वैसे आप यहां से उर्दू language में select कर सकते हो वो भी मैं आँगे आपको वीडियो में बता दूँगा फिलाल अभी मैं Hindi को select कर लेता हूँ अब आपके सामने male और female को दो option नजारा आ रहे है तो मैं यहां से किसी एक को select कर लेता हूँ voice select करने के बाद simple आपको यहां से generate वाले icon पर click कर देना है कुछी second बाद आपकी voice generate हो जाएगी अब इस play वाली बटन पर click करके आप इसे सुन सकते हैं अभी मैं इसे download करना भी बताऊंगा लेकिन उससे पहले मैं आपको इसे उर्दू में भी बना के दिखा देता हूँ और इसके बाद मैं आपको एक pro tip भी दूँगा तो इसके लिए मैं फिर से language में click करूँगा तो आपके सामने दो अफसन आएंगे उर्दू इंडिया और उर्दू पाकिस्तान आपको यहां से जिसे भी select करना है वो select कर लेंगे select करने के बाद यहां भी आपके सामने male औ female के दो अफसन नजर आ रहे हैं तो मैं यहां से female को select कर लेता हूं तो मैंने यहां पे उर्दू में भी कुछ लिखा है तो मैं उसे वहां से copy करके यहां पे paste कर दूँगा अब आप इसे भी play करके सुन सकते हैं दोस्तों अब आप जो आवाज सुन रहे हैं आपको कैसी लगी अगर आपको मेरी आवाज अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें आपको कौन सी वाज अच्छी लगी comment section में comment करके जुरूदाना अब इसे download करने के लिए इस download वाला icon पे click करके इसे आपको download कर लेना है दोस्तों आप इसे i-tool में 20 minute की voice generate कर सकते हैं लेकिन मैं आपको एक ऐसा तरीका होताने वाला हूँ जिससे आप unlimited voice generate कर सकते हैं दोस्तों जब आपका यह 20 minute का credit खतम हो जाए तो आपको simple google में search करना है temp mail इसका आपको इस website के link पे click कर देना है अब यह आपको यहाँ पे एक fake Gmail ID create करके देगा इस fake Gmail ID को यहाँ से copy करके आप यहाँ पे paste कर देंगे यहाँ पे आप अपने इसाफ से कोई एक password बना लेंगे अब यहाँ से sign up करेंगे अब यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे लिखा हुआ है you are almost done अब यह यहाँ पे आप से Gmail verification के लिए बोलना है तो उसके लिए आपको वापस temp mail पे आना है आप इसे थोड़ा सा नीचे scroll करेंगे अब यहाँ पे आपको किसी एक confirm your email address पे click कर देना है अब यहाँ से confirm email address वाली बटन पे click करके login कर लेंगे इस तरीके से आप unlimited Gmail ID create करके unlimited credit ले सकते हैं वीडियो आपको कैसी लिए के comment सकते हैं कमेंट करके जुरूदाना तो अगर वीडियो आपको अच्छी लगी तो एक like कर देना और इसी interesting वीडियो देखने के लिए चैनल को subscribe कर लेना तो चलिए मिलते हैं नेक्ट दभाकेदार वीडियो में तब तक आपना ख्याल कीगा बाए